Gareeb parivar ने खाए jadui kadhi chaval. हे भगवान, चार दाने दाल भी नहीं मिली है मुझे तो। अब आज मैं अपने परिवार को क्या खिलाऊंगी? अरविंद जी की भी दिहाड़ी दो दिन बाद मिलेगी। अब मैं क्या करूंगी? अभी भूमिका ऐसे सोच ही रही थी कि तभी बाहर से उसके दोनों बच्चों को लिए उसके सास गोमती आई। भूमिका के बेटे चीकू के हाथ और सोना के गाल से खून निकल रहा था। भूमिका उन्हें देखकर घबरा गई। हे भगवान, ये खून कैसे निकल रहा है? माँ जी, क्या हुआ? कुछ नहीं बहू, बस ये पास वाली शकुंतला है ना, इसी के पोती पोते से लड़ाई हो गई इन दोनों की। वो तो अच्छा है कि मैं समय पर पहुंच गई, वरना उसके चालाक पोती और पोता तो मेरे पोती पोते की खाली उखाड़ देते। शकुंतला जी के तो बच्चे हैं ही ऐसे, ना उन्हें अपने परिवार की तमीज है ना ही किसी दूसरे की परवाह। और तुम दोनों, तुम उनके साथ क्या कर रहे थे? आइंदा मैं तुम्हें उनके साथ खेलता हुआ ना देखूं, समझ आया? आओ अब मैं तुम्हारे सरसों के तेल लगा देती हूँ। भूमिका ने अपने दोनों बच्चों के सरसों का तेल लगा दिया। बच्चे तेल लगवाने के बाद अपनी माँ से सवाल करने लगे,
माँ आज खाने में क्या है? भूख लग रही है।
हाँ, बाहर जानवरों की तरह घूमते रहो और घर आते ही तुम्हें भूख लग जाती है।
बहू बच्चे हैं, भूख का तो समय हो रहा है, ऐसे डांट क्यों रही है?
इसीलिए डांट रही हूँ माँ, क्योंकि घर में अन्न का एक दाना नहीं है, मैं इन्हें क्या खाने को दूं? गोमती भी ये सुनकर परेशान सी हो गई। भूमिका के घर के हालात इन दिनों नाजुक चल रहे थे। उसका पति एक छोटे से ढाबे में काम किया करता था, जहां का मालिक हफ्ते में दो बार पैसे देता था। लेकिन एक अकेले आदमी की कमाई से भूमिका के घर का गुजारा करना मुश्किल था। यही वजह थी जो उसके घर में तंगी हो रही थी। और अब तो हालात ऐसे आ पड़े थे कि उनके घर में चूल्हा भी जलना एक किस्मत की बात बन चुकी थी। सुबह से शाम तक सारा परिवार भूखा रहा, लेकिन जब शाम को दोनों बच्चे भूख से बिलबिलाने लगे तब भूमिका से अपने ऊपर काबू नहीं हुआ।
बहू कहाँ जा रही है?
माँ जी, कहीं से कुछ पैसों का इंतजाम करने जा रही हूँ। ऐसे अपने बच्चों को भूखा थोड़ी मारना है मुझे।
कहाँ से इंतजाम करेगी? आज के दौर में किसी के जी से पैसा नहीं छूटता है।
भगवान भी तो कोई शक्ति है माँ जी, बस उसी के भरोसे निकल रही हूँ। भूमिका ऐसे बोलकर बाहर आ गई। उसके कुछ समझ नहीं आ रहा था। भूमिका ने आस पड़ोस से मदद मांगी, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। अंत में एक पड़ोसन को उसके ऊपर दया आ गई। सुनो भूमिका, माफ करना, लेकिन पैसे तो मेरे पास भी नहीं है, लेकिन हाँ, अगर तुम्हारे बच्चे भूखे हैं तो मैं तुम्हें उनके लिए खाना दे सकती हूँ। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, मैं आपका यह एहसान कभी नहीं भूलूंगी। भूमिका खुश हो गई। कुछ देर बाद अंदर से उस औरत ने भूमिका को कढ़ी चावल ला कर दिए। अरे वाह, कढ़ी चावल! हाँ, आज मैंने कढ़ी चावल बनाए थे, अच्छे बने हैं, तुम्हारे बच्चों को भी पसंद आएंगे। उस औरत की बात सुनकर भूमिका उसका शुक्रिया करते हुए अपने बच्चों के लिए कढ़ी चावल ले आई।
बच्चों, देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लाई।
हम्म कितनी अच्छी खुशबू है माँ, ये क्या है?
kadhi chaval हैं, आ जाओ जल्दी से खा लो।
वाह सोना दीदी, ये तो बहुत अच्छे लग रहे, मजा आ गया, चलो खाते हैं।
दोनों बच्चे kadhi chaval को बड़े ही शौक से खाने लगे। उन्हें देखकर भूमिका का दिल भर आया, लेकिन उसकी सास ने उसे संभाल लिया। कुछ ही देर बाद भूमिका का पति और ससुर दोनों घर आ गए और सभी बड़े लोग भूखे पेट ही सो गए। ऐसे ही अगला दिन निकला और भूमिका अपने पति से बोली, आज कल तो सभी भूखे ही रह लिए थे, लेकिन आज का कैसे करना है?
मैं नहीं जानता हूं भूमिका, मुझसे यह सवाल मत करो।
अच्छा, आपसे ना कहूं तो किससे कहूं? इस घर को चलाने वाले आप ही हैं।
हाँ मैं हूं, और जितना मुझसे हो सकता है मैं करता भी हूं, मेरा पीछा मत घेरा करो।
मैं पीछा घेरती हूँ? देखिए अरविंद जी, मुझे गुस्सा मत दिलाइए। और हाँ, एक और बात, इस तरह एक दिन खाकर और एक दिन खाने को तरसते हुए गाड़ी नहीं चलती है। अगर आपके काम की वजह से आपका गुजारा नहीं चल रहा है तो कहीं और काम ढूंढिए, लेकिन अब जब परिवार बनाया है तो इसे ठीक से चलाइए।
अच्छा तो अब तुम मुझे
अरे अरे बहू अरविंद, क्यों इस पैसे के लिए अपने रिश्ते में फूट डाल रहे हो? जो तंगी है ये भी खत्म हो जाएगी, लेकिन तुम ऐसे मत लड़ाई करो, देखो तुम्हारे बच्चे घबरा रहे हैं।
गोमती की बात सुनकर दोनों ने अपने मासूम बच्चों की तरफ देखा। हम बेकार में लड़ रहे थे, हमारे बच्चे हमें देखकर घबरा रहे हैं।
हमें माफ कर दो बच्चों, और तुम भी भूमिका। पैसे की तंगी की वजह से मेरा भी दिमाग इतना परेशान था कि मैं कुछ ज्यादा ही बोल गया।
कोई बात नहीं है।
मैं जाकर मालिक से कुछ पैसों की मांग करता हूं, हो सकता है बात बन ही जाए।
अरविंद ऐसे बोलकर आ गया। वो जानता था कि उसका खड़ूस मालिक उसे एक रुपया नहीं देगा, लेकिन फिर भी उसने उससे बात की। वहीं अरविंद की पत्नी उसके घर में कुछ लाने की आस लगाए हुए थी।
बहू अरविंद कहाँ गया है?
माँ कुछ पैसों का इंतजाम करने को बोल कर गए थे।
अब भूख बर्दाश्त नहीं हो रही है, कुछ खाने को चाहिए। सही कहा माँ, दादी ने बहुत भूख लगी है।
ऐसा क्या? हे भगवान, पता नहीं अरविंद जी तो कब आएंगे। अब मुझे ही फिर से बाहर निकलना होगा। भूमिका ऐसे बोलकर घर से बाहर आ गई। उसने किराने वाले से राशन उधार मांगा, लेकिन उसको किसी ने उधार नहीं दिया। बेचारी भूमिका दर दर भटक रही थी। हे भगवान, आगे कुआं है पीछे खाई। घर जाती हूँ तो परिवार वालों के भूखे चेहरे देखने होंगे। यहाँ रहने से भी कोई फायदा नहीं। मेरा तो मन कर रहा है कि मैं अपनी जान ही दे दूं, लेकिन फिर मेरे छोटे छोटे बच्चों को कौन पालेगा। भूमिका ऐसे ही सोचने लगी। उसके कुछ समझ नहीं आ रहा था। वो मन से बहुत ज्यादा उदास थी और खेतों के रास्ते से घर आ रही थी कि तभी उसे एक लकड़ी का बर्तन पड़ा हुआ दिखा। भूमिका ने उसे उठाया और उसे देखने लगी। ये भला किस तरह का बर्तन है? अरे, इससे तो अच्छा भगवान मुझे कुछ खाने का मिल जाता तो मेरे बच्चों की भूख शांत हो जाती। अभी भूमिका ने ऐसा बोला ही था कि तभी वो लकड़ी का बर्तन बहुत तेज रोशनी में चमका और उसमें kadhi chaval भर गए। ये देखकर भूमिका चौंक गई। ये कैसे हुआ? क्या ये कोई सपना है या फिर मेरे हाथ कोई जादुई बर्तन लग गया है? जो भी हो, अभी मेरे लिए जरूरी है कि मैं इन चावलों को अपने बच्चों को खिलाऊं। भूमिका ऐसे बोलकर उस बर्तन को घर ले गई। उसके अंदर पड़े हुए kadhi chaval में से भाप की लपटें उठ रही थी। भूमिका ने घर जाकर उन चावलों को प्लेटों में निकाला, लेकिन एक बात और हैरानी वाली हुई।
बहू, तूने इसमें से चार प्लेट चावल निकाली, लेकिन देखने की बात है कि चावल कम ही नहीं हो रहे हैं।
सही कहा माँ जी, मुझे तो अब यकीन हो गया कि ये जादुई बर्तन है जिसमें जादू से कढ़ी चावल आते हैं और कभी खत्म नहीं होते।
क्या सच? लेकिन ये तुझे मिला कहाँ?
भूमिका ने गोमती को पूरी बात बताई।
कहते हैं जिनका कोई नहीं होता उनके भगवान होते हैं। ये हमारी मदद परमात्मा की तरफ से हुई है बहू, जो ये जादुई बर्तन हमारे हाथ लगा है। उस दिन तेरी आंखें भर आई थी ना जब तेरे बच्चों ने पहली बार कढ़ी चावल खाए थे। अब देख उन्हें हर रोज ये नसीब होंगे।
सही कहा माँ, अब मेरे बच्चे भी अच्छा खाना खाएंगे। माँ जी, मेरे मन में एक विचार आ रहा है। मैं सोच रही हूँ अब जब ये जादुई बर्तन हमारे पास है और हमारी इच्छा के बिना ये चावल खत्म नहीं करता, तो क्यों ना हम इससे अपने हालातों को भी सुधारें।
क्या मतलब बहू?
मतलब ये कि माँ जी, क्यों ना हम इन कढ़ी चावलों को बेचें, इससे हमारी भी कमाई होगी और जो गरीब लोग हैं हम उन्हें ये चावल सस्ते में देंगे।
वाह बहू, क्या दिमाग दौड़ाया है। ठीक है, मैं तेरे साथ हूँ।
गोमती की बात सुनकर भूमिका खुश हो गई। फिर क्या था, उसी दिन से दोनों सास बहू ने ये काम शुरू कर लिया। कुछ ही दिनों में उनके jadui kadhi chaval मशहूर हो गए, जिसकी वजह से उन्हें काम में मुनाफा होने लगा और अरविंद ने भी अपनी माँ और बीवी का साथ देना शुरू कर दिया। अब उनका काम काफी बढ़ चुका था। भूमिका के बच्चे भी अब अच्छी जिंदगी जी रहे थे और अब सब कुछ ठीक हो चुका था।